नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, प्रत्येक दिन की बात आज भी हम Daily Current Affairs की वीडियो आपको लेके आए हैं। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय मूल की अनीता आनंद को निम्न में से किस देश की नई रक्षा मंत्री बन गई हैं? Option A Canada, option B Nepal, option C चीन, ऑप्शन डी पाकिस्तान। तो इसका सही जवाब है आपका option A Canada. Anita Anand लंबे समय से कनाडा के रक्षा मंत्री रहे भारतीय मूल के हरजीत सज्जन सिंह की जगह लेंगी। वे कनाडा की पहली हिंदू और देश की दूसरी महिला रक्षा मंत्री हैं। अनीता से पहले कनाडा की एकमात्र महिला रक्षा मंत्री पूर्व प्रधानमंत्री किम कैंपबेल थीं, जिन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे में 4 जनवरी से 25 जून तक 6 महीने के लिए यह पद संभाला था। क्वेश्चन नंबर दो, पंजाब नेशनल बैंक यानी पीएनबी का नया कार्यकारी निदेशक निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? Option A Mohan Agarwal, option B Anil Kumar, option C Kalyan Kumar, option D Rahul Sachdeva. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कल्याण कुमार को। पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी का नया कार्यकारी निदेशक कल्याण कुमार को नियुक्त किया गया है। पंजाब नेशनल बैंक भारत का एक प्रमुख और पुराना बैंक है। यह एक अनुसूचित बैंक है। पंजाब नेशनल बैंक को 19 मई उन्नीस सौ चौरानवे को भारतीय कंपनी अधिनियम के तहत अनारकली बाजार, लाहौर में इसके कार्यालय के साथ पंजीकृत किया गया था। कल्याण कुमार को banking कंपनी अधिनियम 1970 बोर्ड के तहत बैंक में पद ग्रहण करने की तारीख से तीन साल की अवधि के लिए अगले आदेश तक जो भी पहले हो के लिए नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन, राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी ने कचरा प्रबंधन में विफलता को लेकर गाजियाबाद नगर निगम पर निम्न में से कितने रुपए, कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शन ए दो करोड़ रुपए, ऑप्शन बी एक करोड़ रुपए, ऑप्शन सी तीन करोड़ रुपए और ऑप्शन डी चार करोड़ रुपए। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी एक करोड़ रुपए। राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी ने कचरा प्रबंधन में विफलता को लेकर गाजियाबाद नगर निगम पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। इस राशि का इस्तेमाल पर्यावरण सुधारने के लिए किया जाएगा। वहीं एनजीटी ने निगम को यह रकम गलती करने वाले विभागीय अधिकारियों की सैलरी से वसूलने की छूट भी दी है।
Option sorry question four, Pakistan की खुफिया एजेंसी आईएसआई का नया प्रमुख निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? Option A lieutenant general Nadeem Ahmed Anjum को, option B lieutenant general Syed Ata Hasnain को, option C lieutenant general Faiz Hameed को, या option D lieutenant general Mohammad Ahmad Zaki को। तो इसका सही जवाब है option A lieutenant general Nadeem Ahmed Anjum को नियुक्त किया गया है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी इंटर सर्विस इंटेलिजेंस यानी आईएसआई का चीफ नियुक्त किया है। नदीम अंजुम 20 नवंबर की 20 नवंबर को आईएसआई के मौजूदा लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की जगह लेंगे। अंजुम पाकिस्तान सेना की पंजाब रेजिमेंट से जुड़े हैं। उन्होंने कराची कोर के कमांडर के साथ साथ कमांडेंट के रूप में भी कार्य किया है। क्वेश्चन नंबर पाँच, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने निम्न में से किस कंपनी के साथ मिलकर skill India impact bond launch किया है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय जल विद्युत निगम, option B Indian Oil Corporation, option C British Asian Trust, option D Reliance Industries. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी ब्रिटिश एशियन ट्रस्ट। राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएसडीसी ने ब्रिटिश एशियन ट्रस्ट को साथ साझेदारी में skill India impact bond launch की। वैश्विक भागीदारों में सहयोग से भारत में कौशल विकास के लिए अपनी तरह का पहला और सबसे बड़ा है। 14.4 मिलियन अमेरिकी डॉलर का फंड शामिल है और जो पचास हजार युवाओं को रोजगार देकर लाभान्वित करेगा। यह अपनी तरह का पहला नवोन्मेषी बॉन्ड होगा जो कौशल विकास में निजी क्षेत्र को निवेश करने के लिए प्रोत्साहित करेगा। क्वेश्चन नंबर छः, भारत और किस देश ने 26 अक्टूबर को आठवां नवाचार दिवस मनाया है? ऑप्शन ए चीन, option B Japan, option C रूस, ऑप्शन डी स्वीडन। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी यानी स्वीडन ने। भारत और स्वीडन ने 26 अक्टूबर को आठवां नवाचार दिवस मनाया है। इस ऑनलाइन कार्यक्रम के दौरान उन्होंने जलवायु परिवर्तन के कई पहलुओं और हरित परिवर्तन लाने के संभावित समाधानों पर चर्चा की। जलवायु परिवर्तन के कई पहलुओं पर चर्चा के लिए एक दिवसीय कार्यक्रम को नौ भागों में विभाजित किया गया था। दोनों पक्षों ने हरित परिवर्तन शुरू करने के लाभान्वित समाधानों पर भी चर्चा की। क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में किस देश ने पहली बार देश के सीमावर्ती क्षेत्रों के संरक्षण और शोषण यानी प्रोटेक्शन एंड एक्सप्लोइटेशन पर एक राष्ट्रीय कानून बनाया है? Option A Bharat, option B चीन, option C Nepal, option D Bangladesh. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी चीन ने बनाया है।
चीन ने पहली बार देश के सीमावर्ती क्षेत्रों के संरक्षण और शोषण पर एक राष्ट्रीय कानून बनाया है। नए सीमा कानून का समय महत्वपूर्ण है क्योंकि चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर भारत के साथ लगातार संघर्ष कर रहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक क्षेत्रीय तनाव के बीच राष्ट्रीय सुरक्षा बनाए रखने और कानूनी स्तर पर सीमा संबंधी मामलों के प्रबंधन के उद्देश्य से नया कानून बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन। दोस्तों, मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके और साथ में बेल प्रेस आइकन जरूर करें। श्रीनगर से संयुक्त अरब अमीरात यूएई के शारजाह के लिए सीधे उड़ान करने वाली पहली एयरलाइंस कौन सी है? Option A Go First, option B Air India, option C SpiceJet, option D Vistara. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए गो फर्स्ट। विमानन कंपनी गो फर्स्ट ने हाल ही में श्रीनगर से संयुक्त अरब अमीरात यूएई के शारजाह के लिए सीधी हवाई उड़ान सेवा शुरू की। जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर से सीधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई उड्डा अड्डान सेवा देने वाली गो फर्स्ट देश की पहली एयरलाइंस है। गो फर्स्ट श्रीनगर और शारजाह के बीच हर सप्ताह चार उड़ानों का परिचालन करेगी। एयरलाइंस ने कहा है कि नए मार्ग पर सप्ताह में चार सीधी उड़ानों की शुरुआत से श्रीनगर और यूएई के बीच व्यापार और पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। तो गुड बाय दोस्तों।